Hello friends, welcome back to my channel. Friends, वैसे तो pregnancy में बहुत से ऐसे सिम्टम्स होते हैं जिनसे आप पता लगा सकते हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की। ये जो सिम्टम्स मैं आपको बता रही हूँ, अगर आप प्रेग्नेंट हैं या प्रेग्नेंट नहीं भी हैं और आप जानना चाहती हैं कि आपको क्या होगा, तो आप अपने पहले संतान से जान सकती हैं कि आपको क्या होगा। बहुत से केस में ये सही साबित होते हैं, बहुत कम ही केस ऐसे होते हैं जिसमें ये गलत साबित होते हैं। लेकिन आज भी हमारे गांव में बुज़ुर्ग महिलाएं इन लक्षणों को देखकर पहले ही बहू बेटियों को बता दिया करती हैं कि उनको बेटा होगा ये बेटी। ये जो लक्षण मैं आपको बता रही हूँ, आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके यहाँ लोग इसके बारे में चर्चा करते हैं या नहीं और इसे मानते हैं या नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, जान लेते हैं आप अपने पहले संतान से कैसे जान सकते हैं कि आपकी अगली संतान क्या होगा, लड़का होगा या लड़की। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि बच्चे के सर पर बालों के घुमाव से भंवर बने होते हैं। किसी बच्चे के सर पर भंवर लेफ्ट से राइट साइड की तरफ घुमा हुआ होता है तो किसी बच्चे का राइट से लेफ्ट तरफ घुमाव लिए होता है। फ्रेंड्स, पुरानी मान्यताओं के अनुसार अगर आपके पहले बच्चे के भंवर लेफ्ट से राइट साइड की तरफ घुमा हुआ हो तो ऐसा माना जाता है कि अगला बच्चा जो आने वाला है वो लड़का होगा। और अगर आपके पहले बच्चे का भंवर राइट से लेफ्ट साइड के तरफ घुमा हुआ हो तो आपकी अगली आने वाली संतान लड़की हो सकती है। और अगर आपके पहली संतान के सर पर दो भंवर बने हो तो अगली संतान लड़का होता है, ऐसा हमारे बुजुर्गों का मानना है। पहली संतान से एक तरीका और है ये जानने की कि आपको क्या होगा, लड़का होगा या लड़की होगी। अगर आपकी पहली संतान लड़का है और वो अपने दोनों पैरों के बीच से झुककर पीछे देखता है तो आने वाली संतान जो होता है वो लड़का ही होता है। और इसी तरह अगर आपकी पहली संतान लड़की है और वो दोनों पैरों के बीच से पीछे देखती है तो अगली आने वाली संतान लड़की ही होती है। तो ये थे पहले बच्चे के लक्षण को देखकर पता लगाना, अनुमान लगाना कि अगली आने वाली संतान क्या होगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही जानकारी के साथ मैं मिलती रहूँगी। तब तक के लिए बाय।